हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे General purpose computer और Special purpose computer के बारे में। मीनिंग देखेंगे, एग्जाम्पल देखेंगे और थोड़ा डिफरेंस क्रिएट करेंगे, समझेंगे कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। तो बात करते हैं सबसे पहले General purpose computer की। General purpose computer help करते हैं डिफरेंट टास्क को परफॉर्म करने के लिए रैदर देन बजाय कि किसी स्पेसिफिक वन को, जैसे कि Special purpose computer. तो डिफरेंस दोनों का है, General purpose computer और Special purpose computer का। तो यही फर्स्ट लाइन से हमें क्लियर हो गया। General purpose computer जहाँ पर डिफरेंट टास्क परफॉर्म कर सकता है, Special purpose computer सिर्फ कोई एक स्पेसिफिक काम ही परफॉर्म करेगा। ठीक है, यहाँ से इतना समझ आ गया। आगे चल के हम इसे और अच्छे से समझेंगे with example. General purpose computers में आप काफ़ी एप्लीकेशंस को रन कर सकते हैं वेरियस डिफरेंट डिफरेंट operations को परफॉर्म करने के लिए। और वो कैसे? एग्जाम्पल के लिए आप computer का यूज़ कर सकते हैं Internet पे browsing के लिए, गेम खेलने के लिए, movies देखने के लिए या फिर किसी भी दूसरे और काम के लिए। तो ये सब एग्जाम्पल हैं General purpose computer की, डेस्कटॉप, टैबलेट, लैपटॉप, स्मार्टफोन या फिर नोटबुक, ये सारे General purpose computer हैं। आप इनमें कोई भी काम परफॉर्म कर सकते हैं एक से ज़्यादा। सेकंड आता है हमारा special purpose computer. Special purpose computer वो computer हैं जो डिज़ाइन किए जाते हैं किसी एक स्पेसिफिक टाइप के टास्क को परफॉर्म करने के लिए। इन्हें डेडिकेटेड computer भी कहा जाता है क्योंकि ये परफॉर्म करते हैं एक ही टास्क को कंटिन्यूसली। तो इन्हें एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए बनाया जाता है, लेकिन कंटिन्यूसली ये वही काम करते रहते हैं। इसके अलावा आप उनसे कोई दूसरा काम नहीं करवा सकते। एग्जाम्पल के लिए एक्सरे मशीन एक Special purpose computer है जो एग्जामिन करती है ह्यूमन बॉडी का स्पेसिफिक एरिया, जैसे कि फ्रैक्चर्स कहाँ हैं। फ्रैक्चर का मतलब जो आपकी बोन है वो ब्रोक हो चुकी है, वो आप एक्सरे की हेल्प से पता लगा सकते हैं कि आपकी ह्यूमन बॉडी का कौन सा एरिया है जहाँ पे फ्रैक्चर हुआ है। तो अब एक्सरे मशीन क्या करेगी, वो Special purpose मशीन है, वो सिर्फ ह्यूमन बॉडी को ही एग्जामिन करेगी। इसके अलावा आप उससे कोई और काम नहीं ले सकते। अगर आप चाहें कि आपको एक्सरे मशीन पर गाने सुनने हैं, आप नहीं सुन सकते। आपको उस पर गेम खेलनी है, आप नहीं खेल सकते। एक्सरे मशीन का काम सिर्फ एक्सरे के लिए ही किया जाएगा। तो इसमें है आपका ATM, washing machine, weather forecasting device, traffic control lights. तो अगर आप ट्रैफिक कंट्रोल लाइट्स की बात करें तो इनका यही काम है, ये आपको इंडिकेशन देगी कब रुकना है, कब चलना है। एटीएम में आप पैसे निकलवाने का ही काम करेंगे, उसके अलावा कोई और काम नहीं कर सकते हैं आप। अब वेदर फोरकास्टिंग अगर आपको करनी है, कोई ऐसा computer जो वेदर फोरकास्टिंग करता है तो वेदर फोरकास्टिंग ही करेगा, उसके अलावा आप और काम नहीं ले सकते उससे। तो ये होते हैं हमारे Special purpose computer जो किसी एक स्पेसिफिक काम के लिए बने होते हैं और वो वही स्पेसिफिक काम को कंटिन्यूसली करते रहते हैं। तो ये था मीनिंग, एग्जाम्पल और डिफरेंस General purpose computer और Special purpose computer का।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.